Hello friends, C language सीखने की सीरीज में आज हम देखेंगे लेक्चर सिक्स का पार्ट टू, जिसमें हम पढ़ रहे हैं loops in c लैंग्वेज। इसको इम्प्लीमेंट करने के तीन तरीके हैं, while, do while and for loop. हम पिछले लेक्चर में while loop को पढ़ चुके हैं, आज हम देखेंगे do while और for loop. तो चलिए देखते हैं। ये वही program है जो पिछले लेक्चर में बनाया था। ये तीनों अलग-अलग पार्ट हैं। ये while loop है, ये do while और ये for loop है। जैसे कि हम नाम प्रिंट कराना चाहते थे तो सभी को अलग-अलग तरीके से लिख दिया। तो आप while का सिंटैक्स देखिए। सबसे पहले लिखेंगे while। While एक कीवर्ड है, इसके अंदर कंडीशन लिखेंगे और सेमीकोलन नहीं लगाएंगे। इस करली ब्रैकेट से इस करली ब्रैकेट तक while की बॉडी है, यानी इस करली ब्रैकेट के अंदर जो भी लिखा जाएगा वो रिपीट होगा, और कितनी बार रिपीट होगा इस बात पर डिपेंड करता है कि while की कंडीशन क्या है। जैसे हमारी कंडीशन लिखी है i less than equal to five। I एक वेरिएबल है जिसकी वैल्यू है वन, यानी कंडीशन तभी फॉल्स होगी जब i की वैल्यू फाइव से बड़ी होगी। तो आइए हम इसके एग्जीक्यूशन को समझते हैं। हमने एक i नाम का वेरिएबल बनाया जिसमें वन को असाइन कर दिया, तो हम इस i नाम के वेरिएबल में वन को रख लिया। अब जब कंडीशन चेक होगी तो i की वैल्यू है वन, तो one less than equal to five condition true है, तो कंट्रोल while के बॉडी में इंटर होगा और शुभम पहली बार प्रिंट हो जाएगा। अब कंट्रोल आई प्लस प्लस पर आ गया, इसको बोलते हैं इंक्रीमेंट ऑपरेटर। अभी i की वैल्यू वन है और जब आई प्लस प्लस चलेगा तो i की वैल्यू वन से बढ़कर टू हो जाएगी और कंट्रोल गेट सी एच पर ना जाके वापस while कीवर्ड के पास जाता है। इसके बाद फिर से कंडीशन चेक होगी और i की वैल्यू अब की बार टू है, तो two less than equal to five condition true है। फिर से कंट्रोल while की बॉडी के अंदर इंटर करेगा और शुभम दोबारा प्रिंट हो जाएगा। फिर कंट्रोल आई प्लस प्लस पर चला जाएगा। अब i की वैल्यू टू से बढ़कर थ्री हो जाएगी और कंट्रोल गेट सी एच पर नहीं जाएगा, वापस while पर चला जाएगा। इसी प्रकार ये लूप चलता रहेगा और जब i की वैल्यू फाइव से बढ़कर सिक्स हो जाएगी तो कई सारे स्टूडेंट क्या सोचते हैं कि i की वैल्यू सिक्स हो गई, यानी कंट्रोल लूप के बॉडी के बाहर गेट सी एच पर आ जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं होता। i की वैल्यू सिक्स है, यानी वापस कंट्रोल while पर चला जाएगा और कंडीशन को चेक करेगा। i की वैल्यू है सिक्स, तो six less than equal to five condition false है, तब कंट्रोल while के बॉडी के बाहर गेट सी एच पर आ जाएगा।
तो आप क्या बता सकते हैं कंडीशन कितनी बार चेक हुई? यस, कंडीशन छः बार चेक हुई और नाम पाँच बार प्रिंट हो रहा है। नाम पाँच बार इसलिए प्रिंट हो रहा है क्योंकि छठवीं बार जब कंडीशन चेक हो रही थी तब कंडीशन फॉल्स हो गई थी और कंट्रोल गेट सी एच पर आ गया था। आइए इसी प्रोग्राम को do while loop में देखते हैं। जो कोड while loop में था वही same code do while loop में है, लेकिन जहां पर while loop था उसकी जगह लिख दिए डू, जिसकी कंडीशन नहीं होती, और जहां पर डू का ब्लॉक एंड हो रहा है उसके नीचे लिख दिया while, और while के पैरेंथेसिस में कंडीशन लिख दिया। और नोटिस करिएगा यहाँ पर कोई सेमीकोलन नहीं लगाया। आइए इसके एग्जीक्यूशन को समझते हैं। सबसे पहले आई की वैल्यू है वन, कंट्रोल आ जाएगा डू पर। डू का काम होता है कंट्रोल को बॉडी के अंदर इंटर कराना। जैसे ही कंट्रोल अंदर आएगा प्रिंटफ चल जाएगा और शुभम प्रिंट हो जाएगा। फिर कंट्रोल आई प्लस प्लस पर आ जाएगा और आई की वैल्यू वन से बढ़कर टू हो जाएगी। फिर कंट्रोल while पर आ जाएगा और अब कंडीशन चेक होगी तो अभी आई की वैल्यू है टू, तो two less than equal to five, condition true है, इसीलिए कंट्रोल वापस डू पर चला जाएगा। फिर कंट्रोल इंटर होगा और फिर से शुभम प्रिंट हो जाएगा और अब आई की वैल्यू टू से बढ़कर थ्री हो जाएगी। फिर कंट्रोल while पर चला जाएगा और अब आई की वैल्यू थ्री है तो three less than equal to five, condition true है और फिर से कंट्रोल डू पर चला जाएगा और शुभम तीन बार प्रिंट हो जाएगा। अब कंट्रोल जाएगा आई प्लस प्लस पर, अभी आई की वैल्यू है थ्री तो फोर हो जाएगी। फिर कंडीशन चेक होगी four less than equal to five, condition true है, यानी कंट्रोल फिर से डू पर चला जाएगा। फिर आई प्लस प्लस चलेगा तो आई की वैल्यू फोर से बढ़कर फाइव हो जाएगी। कंडीशन फिर से चेक होगी five less than equal to five, condition true है, फिर से कंट्रोल डू पर चला जाएगा। फिर आई प्लस प्लस चलेगा तो आई की वैल्यू फाइव से बढ़कर सिक्स हो जाएगी। और अब कंडीशन चेक होगी six less than equal to five, यानी कंडीशन फॉल्स है, तो कंट्रोल गेट सी एच पर आ जाएगा। तो क्या आप बता सकते हैं कितनी बार कंडीशन चेक हुई? आप screen को पॉज कर लीजिए और बताइए। यस, पांच बार कंडीशन चेक हो रही है। आप में से बहुत से स्टूडेंटों को लग रहा होगा कि कंडीशन छः बार चेक हो रही है, लेकिन ऐसा नहीं है। आप काउंट करिए, जब पहली बार कंडीशन चेक हो रही है तब आई की वैल्यू टू है, क्योंकि इंक्रीमेंट पहले हो चुका है। इस प्रकार कंडीशन छठवीं बार फॉल्स हो रही है, यानी two three four five six total पाँच बार कंडीशन चेक हो रही है।
आई होप आपको यह समझ में आया होगा। एक और बात, while loop में एंट्री कंट्रोल लूप होता है। इसका मतलब ये हुआ कि जब कंडीशन ट्रू होगी तभी कंट्रोल while के अंदर एंट्री करेगा, इसीलिए while loop को एंट्री कंट्रोल लूप बोलते हैं। जबकि do while में एग्जिट कंट्रोल लूप होता है। इसका मतलब जब डू के बॉडी के बाहर आ रहे हैं तब कंडीशन चेक हो रही है, इसलिए इसे एग्जिट कंट्रोल लूप बोलते हैं। आइए देखते हैं for loop का सिंटेक्स कैसे होता है। हम देखते हैं कि जो प्रोग्रामर होता है वो ज़्यादातर for loop का यूज करता है। इसकी वजह यह है कि इसमें इनिशियलाइजेशन, कंडीशन और फ्लो तीनों काम एक साथ किए जा सकते हैं। तो इस for loop को देखिए, पहले इनिशियलाइजेशन, फिर कंडीशन, फिर फ्लो, तीनों while और do while में अलग-अलग लिखे थे, जबकि इसमें एक साथ लिखे हैं। और एक बात, पैरेंथेसिस के अंदर दो सेमीकोलन लगाना ज़रूरी है, बाहर लगाएं या ना लगाएं। इसका एग्जीक्यूशन देखते हैं। सबसे पहले इनिशियलाइजेशन होगा, यानी अभी आई की वैल्यू है वन, तो आई के अंदर वैल्यू आ जाएगी वन। फिर कंट्रोल मिडिल वाले सेक्शन में जाएगा, यानी कंडीशन चेक होगी, अभी आई की वैल्यू वन है तो one less than equal to five, condition true है। फिर कंट्रोल आई प्लस प्लस पर नहीं जाएगा, कंट्रोल प्रिंट पर जाएगा और शुभम प्रिंट कर देगा। और जैसे ही कंट्रोल फॉर के बॉडी के एंड में जाएगा, कंट्रोल जंप करके वापस आई प्लस प्लस पर चला जाएगा और आई की वैल्यू वन से बढ़कर टू हो जाएगी। फिर for loop चलेगा, अभी आई की वैल्यू टू है, यानी कंडीशन ट्रू है और फिर से शुभम प्रिंट हो जाएगा। फिर कंट्रोल वापस जंप करके फ्लो यानी आई प्लस प्लस पर जाएगा और अब आई की वैल्यू टू से बढ़कर थ्री हो जाएगी। जब आई की वैल्यू फाइव से बढ़कर सिक्स होगी और कंट्रोल कंडीशन पर जाएगा तो six less than equal to five यानी कंडीशन फॉल्स है और कंट्रोल गेट सी एच पर चला जाएगा। ये भी while loop की तरह एंट्री कंट्रोल लूप है, यानी एक भी बार कंडीशन फॉल्स होगी तो कंट्रोल for loop के बाहर चला जाएगा। आई होप आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा और आप चाहें तो do while और for loop को रन करा के देख सकते हैं। यदि आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो आप लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और सब्सक्राइब करिए। और यदि आपने अभी तक मेरे पेज को फॉलो नहीं किया है तो फॉलो करिए, मैं इसकी लिंक नीचे दे दूंगा। धन्यवाद।